असलाम वलेकूम आज हम बनाने वाले हैं टूटी फ्रूटी रवा केक जिसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक बोल ले लेंगे इसमें हाफ कप मैंने ओईल एड़ किया है हाफ कप दही एड़ करेंगे ओईल और दही को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है तो देखें अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है अब इसमें एक कप दूद एड़ कर देंगे दूद गरम कियावा और रूम टेंपरेचर पर होना चाहिए और वन टीस्पून इसमें वैनला एसंस एड़ करेंगे आप चाहे तो इलाइची पाउडर भी आड़ कर सकते हैं अब इन सब को मिक्स कर लेंगे ये मैंने रवा लिया है दो कप रवे को मैंने पीस लिया है जार में डालके तक ये थोड़ा सा पाउडर फॉर्म में आजाए अगर आपके पास बारिक रवा है तो आपको पीसने की ज़रूरत नहीं है अब रवा हम इसमें एड़ कर देंगे दो कप मैंने रवा लिया था और देड़ कप मैंने पाउडर शुगर लिया है पिंच ओफ बेकिंग सोडा और हाफ टीस्पून बेकिंग पाउडर एड़ करेंगे और इन सबको हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है अब तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए अगर सब्सक्राइब कर रहे हैं तो बेल बटन को दबाना जरूरी है क्योंकि बेल बटन को दबाने से ही मैं जो भी नेक्स चैस पिदालूँगी वो आपको मिल पाएगी अब इसको मिक्स करने के बाद 20 मिट के लिए कवर करके हम रेस्ट होने देंगे तकि सूजी हमारी फूल जाए तो देखे 20 मिट हो चुके है इसको कवर करके सूजी भी हमारी फूल चुकी है तो देखे कुछ इस तरीके से है हमारा बैटर अब आम इसमें टूटी फ्रूटी आड़ कर देंगे मैंने ग्रीन और रैट कलर में ली है आपको जो भी कलर पसंद है आप वो कलर ले सकते हैं और इसको हम मिक्स कर देंगे जादा या कम अब अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग टूटी फ्रूटी इसमें एड़ कर सकते हैं केक टिन लिया है है इसको उज से मैंने ग्रीस कर लिया है इसमें हम केक के बैटर को डाल देंगे और ओवन को मैंने प्रीईट कर लिया है 150 तेमपरेचर पर 20 मिनिट के लिए अच्छ है से ओवन को पहले गारम कर लेंगे अब इसके उपर हम कुछ टूटी फूटी डालेंगे अब इसको बेक कर लेना है 150 टेंपरेचर पर 30 मिनिट्स के लिए तो देखए केक हमारा बेक हो चुका है बेक होने के बाद मैंने इसको थंडा कर लिया था जब यह थंडा हो जया अच्छे से तब हम इसकी किनारियों पर नाइफ चला लेंगे ताकि यह इजली निकल जाए अब इसको हम पल्टी कर देंगे और केक को बाहर निकाल लेंगे तो ये देखिए बहुती एजीली केक हमारा बाहर निकल चुका है मैंने बटर पिपर भी नहीं लगाया था बट फिर भी ये चिपका नहीं है और बहुती अच्छा माशाला केक बनकर रेडी हुआ है अब इसको हम नाइफ से कट कर लेंगे और जैसे भी आपको पीस पसंद है आप उस हिसाब से इसको कट कर सकते हैं तो ये देखिए अंदर से अच्छी तरीके से ये बेख हो चुका है तो हमारा मज़ेदा सा टेस्टी सा टी टाइम स्नैक यानी टूटी फूटी रवा केक बनकर रेडी हो चुका है ये एक इंस्टन केक की रेसिपी है जो आपको बहुत पसंद आएगी जब आप इसको बनाओगे बहुती सॉफ्ट और स्पॉंजी हमारा केक बना है ये देखे मैं आपको तोड़ कर भी बता रही हूँ कि कितना सॉफ्ट बना ही ये तो अगर वीवर्स आपको मेरी रेसिपीस पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूले और मेरी रेसिपीस को ज़रूर ट्राइ करें तो फिर मैं मिलते रहूंगी आपसे इसी तरह से नई नई रेसिपीस के साथ अला हाफिज